नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिलाष पाटिल और मैं स्वागत करता हूँ मेरे चैनल गेम OF CANDLES में। तो Market Analysis करेंगे, देखेंगे bank nifty, निफ्टी को चार्ट, निफ्टी का चार्ट और देखेंगे कल कहाँ मोमेंटम बन सकता है। बट एक ऑब्जर्व किया होगा कि आज भी मैक्सिमम दिन जो था पूरा साइडवेज ही था। एक स्टार्टिंग में बस अच्छा खासा मोमेंटम मिला, हमने जो लेवल्स जो बोले थे वो परफेक्टली सब काम किए। और हमने कल, कल ये भी बताया था मैंने कि 10 का 100 भी हो सकता है, वो अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो स्टार्टिंग में जो था एक अच्छा खासा मूव था, यहाँ पे एक 15 मिनट्स के फर्स्ट कैंडल का भी ब्रेकआउट था, ये भी हाई लेवल टूट रहा था आराम से। तो 700 के ऊपर आराम से यहाँ पे एक, यहाँ पे जो भी प्रीमियम थे 200 का अगर प्रीमियम एग्जाम्पल ले ले तो वो भी 400 हो गया। तो आराम से ये फर्स्ट टारगेट जो हमारे थे वो अचीव हो गए। 47,000 टच नहीं कर पाया, बट ये जो लेवल्स थे वो सब रिस्पेक्ट किए और वापस से फिर एक, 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 अ, थोड़ी फार, अ, प्रॉफिट बुकिंग आई। बट प्रॉफिट बुकिंग ऐसी आई कि ऐसा लग रहा था कि एक, एक रिकवर करना चाहिए, वापस एक पुल बैक दिखाना चाहिए, बट दिखाया नहीं और बाद में फिर से साइडवेज हो गया। जो पिछले वाले वीक्स में हम देख रहे हैं sideways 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 continue sideways ही चल रहा है मार्केट। आज भी मैक्सिमम टाइम साइडवेज ही था। तो अभी भी मार्केट कंफ्यूजिंग जोन में ही है, अभी भी मार्केट पता नहीं है कि ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, क्योंकि अभी हम एक पॉजिटिव तो मान सकते हैं कि मार्केट टिक रहा है लेवल पे, निफ्टी अच्छी खासी स्ट्रेंथ दिखा रहा है, बट bank nifty सपोर्ट नहीं कर पा रहा है। आज तो स्टार्टिंग में अच्छे खासे बैंक्स भी प्लस थे, पर बाद में प्रॉफिट बुकिंग आ गई और बाद में ये, ये, ये जो लेवल के ऊपर अगर टिक पाता, ये यहाँ से एक पुल बैक अगर ले लेता तो फिर एक न्यू हाई देखने को मिलता, बट कुछ, अ, खास मोमेंटम नहीं था बाद में। तो स्टार्टिंग में प्रीमियम्स डबल हो गए और ये जो मूव आया ये भी इतना लेट हो गया कि तीन बज के दस मिनट हो रहे, दस, दस मिनट पंद्रह मिनट हो रहे, उसके बाद ये लास्ट फिफ्टीन मिनट्स में, अ, फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स में मूव आया। तो ये कौन कैप्चर करेगा? अगर इतने बार धोखा मिल चुका है ऑलरेडी, इतने बार ये, अ, मा-, लोगों को तरसा चुका है, तो यहाँ पे कौन रिस्क लेना चाहिएगा? यहाँ पे अगर 700 का कॉल अगर देखेंगे तो जैसे हमने कल डिस्कस किया था मौका मिलेगा, पर मौका इतना लेट मिला कि कुछ भी काम का नहीं था ये मौका। 700 का अगर सी देखेंगे तो 15 रुपये का आसपास था, वो 105 और, अ, देखेंगे तो 100 रुपये चले गए। तो यहाँ पे तो 10 का 100 हो चुका है, बट ये यानी कौन पकड़ पाएगा अगर दिन भर मार्केट ऐसा साइडवेज है और अचानक एक आधा मुंह दिखाता है तो कोई कैप्चर नहीं कर पाएगा। तो मैं भी कैप्चर नहीं कर पाया। यहाँ पे जब ये लो तोड़े तो यहाँ पे भी खास मोमेंटम नहीं बना, एटलीस्ट यहाँ तक तो भी लो तक या फिर ये नीचे के टारगेट तक फास्टली आ जाना चाहिए था अगर वो नीचे आ रहा है, जोन तोड़ रहा है, बट कुछ खास मोमेंटम नहीं था। तो निफ्टी भी देखेंगे तो निफ्टी धीरे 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 ऊपर करते गया, बट एक कंफ्यूज करता रहा कि नीचे आना है या नहीं आना है। bank nifty कभी भी स्ट्रेंथ दिखा सकता है, तो बहुत कंफ्यूजिंग मार्केट था। बस स्टार्टिंग में एक अच्छा खासा मूव था, बट अभी भी मार्केट जो है वो निफ्टी जो है वो स्ट्रेंथ दिखा रहा है और धीरे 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 ऊपर जा रहा है। अगर निफ्टी में देखेंगे तो हायर हाइज हायर लोज बनते जा रहे हैं। तो अभी भी मार्केट जो है वो कंफ्यूजिंग जोन में है। तो पहले bank nifty को बात करते हैं। bank nifty अभी सिंपल है, जो कितने दिनों से देख रहे हैं हम, लगभग इक्कीस तारीख से देख रहे हैं, आज अट्ठाईस तारीख आ गई, तो मार्केट एक ही रेंज में फंसा हुआ है। तो अब क्या कर सकते हैं, सीधा सीधा फोर्टी वन थाउजेंड के ऊपर ही एक अच्छा खासा एक बड़ा मुंह देखने को मिलेगा, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ पॉइंट्स का, four, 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 five, forty seven, five hundred तक भी जा सकता है। बट पहले हमारा टू हंड्रेड टारगेट रहेगा, बाद में फिर फाइव हंड्रेड का टारगेट बनेगा। बट फोर्टी सेवन थाउजेंड के यानी आज के हाई के ऊपर एक निकलना चाहिए। और लास्ट में जो रिकवरी आई, मुझे नहीं लगता ये कुछ रिकवरी पॉजिटिविटी शो करती है, बस एक शॉर्ट कवरिंग होगी, शॉर्ट कवरिंग मूव होगा। जितने भी लोगों ने शॉर्ट्स किए होंगे तो उन्होंने प्रॉफिट बुकिंग की होगी, तो वही है, शॉर्ट कवरिंग के कारण ये मूव आया। बट अभी भी देखते हैं मार्केट कल कहाँ ओपन होता है। तो सिंपल रहेगा एनालिसिस, सिंपल ये रहेगा कि वह सेवन हंड्रेड जो जोन है हमारा, सेवन हंड्रेड के नीचे वापस अगर जाता है तो फिर वापस से फिर एक न्यू लो लगा सकता है। पहला टारगेट तो हमारा फाइव हंड्रेड ये सिक्स हंड्रेड के आसपास ही रहेगा, फाइव हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड। उसके नीचे फिर और हम टारगेट्स के लिए जा सकते हैं, जैसे कि फोर हंड्रेड, यानी बहुत मैक्सिमम यहाँ पे जो है वो नीचे के तरफ जो है वो सपोर्ट्स निकल के आ रहे हैं। बट ऊपर के तरफ अगर देखेंगे तो खास कुछ इतना मेजर सपोर्ट नहीं है। अगर फिफ्टीन मिनट्स पे जाएंगे तो मेजर कुछ इतना सपोर्ट नहीं है, यानी फिर हमारे टारगेट जो है वो क्लियर हो जाएंगे और एक हमें मार्केट ऐसा समझ में आ जाएगा कि अभी ऊपर जाने के लिए रेडी है। तो कल का दिन भी इंपॉर्टेंट है। बस सेवन फोर्टी सेवन थाउजेंड के अगर ऊपर निकलता है तो छोटे से स्टॉप लॉस का टू हंड्रेड, फाइव हंड्रेड के टारगेट के लिए जा सकते हैं। फाइव हंड्रेड भी क्रॉस करता है तो एट हंड्रेड, बट अगर सेवन हंड्रेड के नीचे आ जाता है, सेवन हंड्रेड के नीचे आता है तो फिर वही six hundred, four hundred, five hundred ऐसे सौ सौ पॉइंट्स के टारगेट ही हमें यहाँ पे नीचे देखने को मिल रहे हैं। बट अगर सेवन हंड्रेड और यही वापस नाइन हंड्रेड के रेंज में घूमता है तो मुझे नहीं लगता आ, कुछ काम का रहेगा, क्योंकि वही स्लो मूवमेंट करेगा और फालतू की वोलेटिलिटी रहेगी। तो इसके नीचे और या फिर इसके ऊपर ही बेटर रहेगा ट्रेड करना, ठीक है। आशा करता हूँ समझ में आएगा। अब अब निफ्टी को देख लेते। निफ्टी टू हंड्रेड टच किया, ठीक है, जो प्रीवियस रेजिस्टेंस है बराबर, ठीक है, प्राइस एक्शन काम कर रहा है। अब यहाँ पे भी एक ट्रेंड लाइन बन रही है, जैसे हमने bank nifty में डिस्कस की थी कल, ये ट्रेंड लाइन बन रही है, बट ऑलरेडी आज गैप अप खुल गया और ये जोन भी निकाल लिए, तो अच्छा खासा ट्रेड स्टार्टिंग में मिल गया था। बट ये अगर मिस किया होगा और बाद में इसके ये करते बैठे होंगे यहाँ पे कुछ, तो मल्टीपल स्टॉप लॉस हिट हुए होंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे निफ्टी में एक ट्रेंड लाइन बन रही है, देखेंगे अगर फिफ्टीन मिनट्स में तो एक नीचे से हायर हो, हायर हायर हाई लेके ऊपर ऊपर आ रहा है और यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बन रही है। तो सीधा सीधा है कि आज का जो ये वाली क्लोजिंग है यानी ट्वेंटी टू थाउजेंड हंड्रेड, इसके नीचे कल निफ्टी नहीं आना चाहिए। इसके नीचे आता है तो फिर वापस से ट्वेंटी टू थाउजेंड टेस्ट करेगा, ट्वेंटी टू थाउजेंड तोड़ता है तो वापस से फिर ये नाइन हंड्रेड तक आएगा।
इसीलिए ये two twenty two thousand one hundred बहुत इंपॉर्टेंट लेवल हो जाएगा कल के लिए, और टू हंड्रेड इसके बीच में अगर कहीं खुलता है यानी फ्लैट खुलता है तो वेट करेंगे टू हंड्रेड तोड़ने तोड़ता है या फिर वन हंड्रेड, दोनों में से जो भी तोड़ेगा एक छोटे से स्टॉप लॉस के साथ हम थ्री हंड्रेड सौ सौ पॉइंट्स के टारगेट के लिए जा सकते हैं। बट अगर गलती से गैप डाउन खुल गया या फिर गैप अप खुल गया तो फिर एक रिटेस्ट करने देंगे, उसके बाद ही कुछ ट्रेड लेंगे, नहीं तो फिर वापस गैप अप खुल के पूरा का पूरा टारगेट अचीव कर देगा और फिर से कंफ्यूज कर देगा। तो रिटेस्ट अगर होता है तो ही फिर एक अपॉर्चुनिटी अच्छी रहेगी, क्योंकि अभी भी फ़िलहाल मार्केट जो है वो इम्पोर्टेंट लेवल पे है, यानी कि यहाँ से 300 से भी एक शार्प सेलिंग दिखा सकता है, क्योंकि नीचे से एक ट्रेंड लाइन भी आ रही है। अगर इसको ऊपर जाना है तो शार्पली फिर डायरेक्टली फोर हंड्रेड फिफ्टी वगैरह वगैरह जाना चाहिए। अगर 300 के बाद रेजिस्टेंस बनाता है और यहाँ पे टाइम पास करता है तो वापस से ये टू ट्वेंटी टू थाउजेंड टेस्ट करने भी आ सकता है अगले हफ्ते में, ठीक है। तो अभी भी कुछ क्लियर पिक्चर नहीं है कि मार्केट को न्यू हाई लगाना है या नहीं, तो bank nifty से भी खास कुछ सपोर्ट नहीं आ रहा है, तो वेट करेंगे थोड़ा सा। ये 100 और 200 कल के लिए इंपॉर्टेंट टेबल रहेगा, जो भी कुछ है। अगर डायरेक्टली इसके ऊपर या इसके नीचे खुल जाता है तो थोड़ा सा एक रिटेस्ट का वेट करेंगे। रिटेस्ट अगर पुल बैक में अगर कुछ सेलिंग प्रेशर या प्राइस एक्शन देख के हम सेलिंग का अपॉर्चुनिटी बनी तो सेल करेंगे, या फिर गैप अप खुलने के बाद एक पुल बैक लेने के बाद अगर वापस से प्राइस एक्शन पॉजिटिव बनाता है तो या फिर ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लेता है तो फिर हम एक छोटे से स्टॉप लॉस के पॉजिटिव साइड जा सकते हैं 300 के टारगेट के लिए। और इसके बीच में अगर झूलने लग जाता है तो ट्रेंड लाइन तो टूट जाएगी, ट्रेंड लाइन टूटने के बाद ये 100 के नीचे आना ही चाहिए। अगर इसके बीच में टाइम पास करने लग जाता है 100 और 200 के बीच में तो फिर फिर कुछ काम का नहीं रहेगा, मार्केट फिर से साइडवेज देखने को मिलेगा। तो संभल के ट्रेड करना जो भी कुछ है। तो अभी भी मार्केट निफ्टी तो पॉजिटिव है, bank nifty थोड़ी स्ट्रेंथ दिखाए तो न्यू हाई भी लगा सकता है, तो देखेंगे अभी क्या होता है, इलेक्शन भी नज़दीक है तो संभल के ट्रेड करना, ठीक है। तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो, चैनल को पहली बार देख रहे होंगे तो सब्सक्राइब कर देना, ऑलरेडी सब्सक्राइब किया होगा तो लाइक कर देना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।